आतंकवाद केस में न्यूज क्लिक के फाउंडर और चीफ एडिटर prabeer purkayasth की गिरफ्तारी और बाकी पत्रकारों पर पुलिस एक्शन को लेकर हंगामा जारी है। prabeer purkayasth और HR head Amit Chakraborty police custody में हैं। पुलिस ने न्यूज क्लिक के, के दफ्तर पर ताला लगा दिया है। प्रेस और मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस इसका लगातार विरोध कर रहे हैं। चीफ जस्टिस से मांग की जा रही है कि मीडिया की आज़ादी खतरे में है, आप कुछ कीजिए। prabeer purkayasth की गिरफ्तारी और एफआईआर रद्द कराने के लिए कपिल सिब्बल दिल्ली हाई कोर्ट में केस लड़ रहे हैं। ये सब न्यूज क्लिक पर एक्शन के बाद हो रहे एक्शन हैं, जिनकी शॉर्ट समरी हमने आपको बता दी। लेकिन कहानी में एक बार फिर एंट्री हो गई है america के अखबार newyork times की, जिसकी रिपोर्ट से सारा विवाद शुरू हुआ था। newyork times ने अगस्त में आर्टिकल पब्लिश किया था, a global wave of Chinese propaganda leads to a US tech mogul. Article के सेंटर में थे अमेरिकी अरबपति नेविल रॉय सिंघम और उनका चाइनीज प्रोपेगेंडा वाला कारोबार, लेकिन उसी में नाम आया था न्यूज क्लिक का। जिक्र ऐसे हुआ कि newyork times की रिपोर्ट में कहा गया कि सिंघम ने दुनिया में कई एडवोकेसी और मीडिया ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें से एक न्यूज क्लिक भी है, उसको पैसे पहुंचाए। पैसे दिए गए ताकि चीन के पक्ष में बढ़िया बढ़िया छपता रहे, प्रोपेगेंडा चलता रहे। न्यूज क्लिक में भी चीन सरकार के लिए अच्छी खासी कवरेज होती थी, ऐसी रिपोर्ट newyork times ने दी थी। अब जो हो रहा है उसके बारे में हम लोग रोज कुछ न कुछ सुन रहे हैं। इसी पर ऑनलाइन पोर्टल स्क्रॉल ने newyork times से कांटेक्ट किया था। इसके जवाब में newyork times ने कहा कि सिंघम की चाइनीज इंटरेस्ट वाली पूरी रिपोर्ट जांच पड़ताल के बाद की गई थी, लेकिन यदि कोई सरकार पत्रकारों को चुप कराने के लिए हमारी रिपोर्टिंग का इस्तेमाल कर रही है या दुरुपयोग कर रही है तो ये अनएक्सेप्टेबल है और हमारे लिए परेशान करने वाला है। ये माना भी जा सकता है कि न्यूज क्लिक के साथ जो हो रहा है उससे newyork times भी शॉक्ड है, उसकी रिपोर्ट को आधार बनाकर कार्रवाई की जा रही है। लेकिन सारे फसाद की जड़ में है नेविल रॉय सिंघम, जो चुप हैं। न तो newyork times की रिपोर्ट पर कुछ बोले, न न्यूज क्लिक वाले मामले पर कुछ बोल रहे हैं। सिंघम श्रीलंका के राजनीतिक परिवार से आते हैं, अमेरिकी हैं, चीन में रहते हैं और चीन के लिए भारत और दूसरे देशों में चीनी सरकार का प्रोपेगेंडा फैलाने का काम करते हैं। यहाँ की सरकार यानी हमारी सरकार कहती है कि नेविल रॉय सिंघम चीन में सरकार चला रही कम्युनिस्ट पार्टी के सीधे संपर्क में रहते हैं, यानी एजेंडा कुछ और है। ये तो सवाल बनता ही है कि चीन को ऐसे प्रचार की स्ट्रेटजी क्यों बनानी पड़ रही है। देखिए, चीन में ना फेसबुक, एक्स, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ये सब सारे सोशल प्लेटफॉर्म बैन हैं। चीन सरकार को क्रिटिसिज्म पसंद नहीं। चीन की मीडिया आउटलेट्स पर भी बहुत सारी बंदिशें हैं। कोई अच्छा अच्छा लिखे, कोई अच्छा अच्छा बोले, इसी में चीन की सरकार को आनंद मिलता है और सिंघम जैसे लोग इसी में चीन की सरकार की मदद करते हैं।
न्यूज क्लिक को लेकर कई सरकारी जांच एजेंसियां पहले से जांच कर रही हैं। जांच करने वाली एक एजेंसी ईडी भी है। 2021 में ईडी की जांच में सामने आया था कि न्यूज क्लिक को 38 करोड़ का विदेशी फंड मिला था। इसके तार भी उस समय सिंघम से ही जुड़े थे और उस समय भी prabeer purkayastha की गिरफ्तारी हुई थी। एक मीडिया ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के आधार पर दूसरे मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ एक्शन, आतंकवाद की रोकथाम के लिए बने कानून के आधार पर पत्रकारों की गिरफ्तारी जैसा एक्शन, इसी पर हंगामा हो रहा है। विपक्ष पहले से कह रहा है कि सरकार मीडिया को डरा कर रखती है, दबाव बना कर रखना चाहती है और न्यूज क्लिक का मामला भी सीधे-सीधे मीडिया की आज़ादी से ही जुड़ रहा है। आरोप लग रहे हैं कि सरकार मीडिया को डराने और चुप कराने के लिए ये सब कर रही है। प्रेस, मीडिया, सामाजिक संगठन, विपक्ष सबकी एक आवाज है। सब मिलकर इसी के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं और ये समझते हुए भी कि सरकार उनकी आवाज को सुनना नहीं चाहती है। Press club union of journalist जैसे 16 प्रेस ऑर्गेनाइजेशन ने चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ का दरवाजा खटखटाया है। चिट्ठी लिखकर मांग की गई है कि मीडिया की आज़ादी बनाए रखने के लिए कुछ करना होगा, क्योंकि डर है कि पत्रकारों के खिलाफ सरकारें ऐसे ही हदें ऐसे ही सरकारें हदें पार करती रहीं तो आगे चलकर संभालना मुश्किल हो जाएगा। चीन के लिए चीन के पैसे से प्रोपेगेंडा चलाने जैसे आरोपों का न्यूज क्लिक खंडन कर चुका है, लेकिन दिल्ली पुलिस कोर्ट में अलग कहानी कहती है। prabeer purkayastha और अमेरिकी अरबपति नेविल रॉय सिंघम के बीच ईमेल ट्रेल्स के आधार पर दावा किया गया है कि दोनों ने चर्चा की कि कश्मीर और अरुणाचल को भारत से अलग विवादित क्षेत्र दिखाने के लिए क्या किया जा सकता है। नक्शा बनाने की बात हुई। ऐसा नक्शा बनाने के लिए 115 करोड़ से ज्यादा की विदेशी फंडिंग मिलने का आरोप लगाया है पुलिस ने। उन्हीं पैसों का इस्तेमाल किसान आंदोलन, लोकसभा चुनाव और सरकार को बदनाम करने में इस्तेमाल हुआ, ऐसा पुलिस कह रही है। दिल्ली पुलिस ने अमित चक्रवर्ती और प्रवीर की कस्टडी मांगने का जो ग्राउंड कोर्ट को बताया है वो ये है कि चार लाख तीस हजार ईमेल्स की जांच करनी है और इनसे पूछताछ करने के बाद न्यूज क्लिक के दफ्तर को फिर से छानना पड़ेगा। फिलहाल पुरकायस्थ और अमित चक्रवर्ती तो कस्टडी में ही हैं, बाकी पत्रकार पूछताछ के बाद अपने अपने घर चले गए। लेकिन न्यूज क्लिक का मामला जो है ना वो दिल्ली हाईकोर्ट पहुंच चुका है। कपिल सिब्बल ने prabeer purkayastha का केस संभाल लिया है। वो कह रहे हैं कि गिरफ्तारी गैरकानूनी थी, एफआईआर रद्द होनी चाहिए।